हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग class 6 का अगला weekly test 11 November 2023 का मैथ का वेरी वेरी important Question देखने वाले हैं। 11 November 2023 को गणित के साथ साथ हिंदी का भी weekly test होगा और हिंदी का important Question ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं, जो 11 तारीख को पूछा जाने वाला है। नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिएगा, एक लिंक मिलेगा प्लेलिस्ट का, जिसमें सभी क्लासेस का important Question मिल जाएगा। class 7 का भी हिंदी का important Question मिल जाएगा। फिलहाल हम लोग इस वीडियो में गणित का वेरी वेरी important Question देखते हैं। जितना भी यहाँ पर मैं Question बताने वाला हूँ सभी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि टेस्ट से पहले मैं और एक सेट आप लोगों के लिए अपलोड करूँगा जिससे काफ़ी ज़्यादा Question मैच करेगा। दोनों वीडियो का पूरा देखिएगा तो आराम से आपका चालीस बाई चालीस फुल मार्क्स आ जाएगा, एक नंबर भी नहीं कटेगा अगर आपने अच्छी तरीके से मेरा वीडियो देखकर सभी Question को याद कर लिया तो। तो चलिए बिना देर के हम लोग Question की ओर बढ़ते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, क्लासमेट के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। पहला Question देखते हैं हम लोग। देखिए अनुपात और समानुपात चैप्टर से आप लोगों से Question पूछा जाएगा। पहला Question देखिए, निम्न अनुपातों में से कौन सा अनुपात तीन अनुपात दो के बराबर है? तीन अनुपात दो के बराबर है, तीन बट्टे दो के बराबर है। देखिए इसको हम लोग जैसे पहला ऑप्शन देखते हैं एक सौ तैंतीस बट्टे एक सौ बाईस, इसको सोल्व करना है, तीन बट्टे दो आएगा या नहीं आएगा, तो यह नहीं आएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर पहला गलत हो जाएगा, दूसरा भी नहीं आएगा, तीसरा भी नहीं आएगा। देखिए ऑप्शन नंबर चौथा यह बिल्कुल सही हो जाएगा। कैसे देखिए one sixty eight divided by one one two, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, काटेंगे तो इसको काटने से हमारे पास आ जाएगा तीन बट्टे दो, यानी कि तीन अनुपात दो आ जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। दूसरा नंबर का Question देखिए, यदि दस कोमा बीस कोमा एक्स कोमा चालीस का अनुपात बनाते हो तो एक्स का मान क्या होगा। यहाँ पर देखिए दस बट्टे पहले बीस करेंगे, फिर यहाँ पर बराबर देकर यहाँ पर देखिए एक्स और चालीस है तो यहाँ पर एक्स लिखेंगे और यहाँ पर चालीस लिखेंगे। अब एक्स का वैल्यू क्या होगा, देखिए यहाँ पर बीस का पहाड़ा बोलेंगे, कितना बार में चालीस आता है, बीस दूना चालीस दो बार में, तो दस का पहाड़ा हम लोग दो बार बोल देंगे, दस दूनी बीस, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। अब यहाँ पर बीस देखते हैं, ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा बीस। इसे आप लोग अच्छी तरीके से सॉल्व करके देख लीजिएगा। अब देखिए नेक्स्ट तीसरा नंबर, तीसरा नंबर का Question है पाँच रुपया और पचास पैसा का अनुपात होगा पाँच रुपया, पाँच रुपया यानी कि पाँच सौ पैसा और इधर नीचे पचास पैसा है। बस इसको सॉल्व कर देंगे, जीरो जीरो कट जाएगा, पाँच का पाँच, पाँच ढाई पचास, दस अनुपात एक, ऊपर दस बचा था बटे नीचे एक, तो इसको लिख सकते हैं दस अनुपात एक, दस अनुपात एक सही आंसर हो जाएगा। पहला ऑप्शन गलत है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है, बाकी तीसरा चौथा भी गलत है। ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला चार नंबर, बीस अनुपात Question मार्क समानुपात चालीस अनुपात साठ में लुप्त पद क्या है? तो इसको भी सेम तीन नंबर जैसे सोल्व करेंगे, बीस बट्टे नीचे Question मार्क लगा देंगे बराबर, यहाँ पर चालीस बट्टे साठ। अब यहाँ पर देखिए चालीस का पढ़ा बोलेंगे कितना बार में, अच्छा चालीस का छोड़ देते हैं हम लोग, बीस का पढ़ा बोलते हैं, ठीक है, बीस का पढ़ा बोलते हैं कितना बार में चालीस आएगा, बीस दूना चालीस दो बार, तो किसका पढ़ा दो बार बोलेंगे कि साठ आ जाएगा। तीस का पहाड़ा तीस दूना साठ होता है, दो बार बोले तो Question मार्क के जगह में तीस हो जाएगा, तीस। देखिए पहला ऑप्शन तीस बिल्कुल सही है, इसे आप प्रैक्टिस कीजिएगा तो ही बना पाइएगा। देखिए अगला पाँच नंबर, निम्न में कौन सी संख्या है समानुपाती नहीं है, कौन सी संख्या समानुपाती नहीं है बताना है। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है बीस साठ पंद्रह पैंतालीस, दूसरा चौदह बयालीस साठ बीस, तीसरा पाँच दो पंद्रह छः और चौथा ऑप्शन है तीन छः आठ सोलह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। कैसे देखिए यहाँ पर चौदह बट्टे बयालीस करेंगे बराबर साठ बट्टे बीस, इसको सॉल्व करने से हमारे पास दो एक दो तीन छः तीन बटे एक आ रहा है, लेकिन इसको सॉल्व करेंगे तो चौदह एक चौदह, चौदह दूना बयालीस, देखिए एक बटे दो आया, देखिए यहाँ पर एक बटे दो आया और यहाँ पर तीन बटे दो आया है, इसीलिए दोनों अलग अलग है, इसलिए ये गलत है, ठीक है। एक बटे दो बराबर तीन बटे एक ये बराबर नहीं होगा, यहाँ पर नहीं पूछा इसलिए ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला छः नंबर, दो दर्जन का छत्तीस से अनुपात होगा, दो दर्जन, दो दर्जन यानी कि एक दर्जन में बारह, तो दो दर्जन में चौबीस, चौबीस बटे छत्तीस, बस काट देना है, बारह से बारह दूना चौबीस, बारह तेरह छत्तीस, तो दो अनुपात तीन इसका सही आंसर हो जाएगा, या दो बटे तीन, दो बटे तीन, दो बटे तीन, दो बटे तीन, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला सात नंबर, छः अनुपात Question मार्क समानुपात पाँच अनुपात पैंतीस में लुप्त पद क्या है? तो यहाँ पर छः बटे Question मार्क बराबर पाँच बटे पैंतीस। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे इसको इसके साथ, इसको इसके साथ। तो यहाँ पर अगर हम लोग गुना करते हैं तो पाँच और इधर Question मार्क को लिख देंगे बराबर पाँच छः तीस, तीन बच गया, छः तीन अट्ठारह और तीन इक्कीस। फिर यहाँ पर देखिए जो पाँच है उसको बराबर का दूसरे साइड लाएंगे इधर तो बटे पाँच हो जाएगा। इसको काट देते हैं, पाँच का पाँच, पाँच चौके बीस, पाँच दूना दस, यानी कि Question मार्क बराबर बयालीस आया है। बयालीस इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला आठ नंबर, निम्न में सबसे बड़ा अनुपात कौन सा है? सबसे बड़ा अनुपात कौन सा है? पहला ऑप्शन है सात अनुपात पाँच, दूसरा पंद्रह अनुपात तेईस, तीसरा सत्रह अनुपात पच्चीस, चौथा इक्कीस अनुपात उनतीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, इक्कीस अनुपात उनतीस सबसे बड़ा अनुपात है। फिर देखिए नेक्स्ट अगला नौ नंबर, एक्स अनुपात चार समानुपात अठारह अनुपात चौबीस, तो एक्स का मान क्या होगा? सेम इसको सोल्व करेंगे, एक्स बटे चार बराबर अठारह बटे चौबीस, तो छः का यहाँ पर चार का, चार का पढ़ा बोलेंगे कितना बार में चौबीस आता है, चार छः चौबीस, छः बार में, तो किसका पहाड़ा छः बार बोलेंगे कि अठारह आ जाएगा, तीन का पहाड़ा, तीन छः अठारह, तो एक्स का वैल्यू तीन हो जाएगा, एक्स का वैल्यू तीन, ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला दस नंबर, दस नंबर का Question है, यदि किसी समानुपात के अंतिम तीन पद दो तीन एवं छः हो तो प्रथम पद क्या होगा? प्रथम पद यानी कि एक्स मान लेते हैं प्रथम पद को, तो यहाँ पर एक्स बट्टे दो हो जाएगा बराबर फिर तीन और छः, तीन बट्टे छः, तो एक्स के स्थान पे क्या होगा? दो का पहाड़ा तीन बार बोलेंगे तो छः होता है, ठीक है, तो किसका पहाड़ा तीन बार बोलेंगे तो तीन होगा, एक का पहाड़ा तो एक्स का वैल्यू एक हो जाएगा, एक, ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग दस एम सी क्यू यहाँ पर Question देख लिए हैं, दस ऑब्जेक्टिव Question देख लिए, सभी Question काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं अगला कुछ सब्जेक्टिव Question की ओर। पहला सब्जेक्टिव Question देखिए, पहली टोकरी में सौ नीले गेंदे हैं, नीली गेंदे हैं और दूसरी टोकरी में पच्चीस काली गेंदे हैं। नीली और काली गेंदों का अनुपात क्या होगा? तो यहाँ पर देखिए सौ नीली गेंद है, दूसरी टोकरी में पच्चीस काली गेंद है, ठीक है, तो इसको लिखेंगे नीली गेंदों की संख्या एक सौ, काली गेंदों की संख्या पच्चीस, बस एक सौ बटे पच्चीस कर देना है, एक सौ बटे पच्चीस। अनुपात निकालने के लिए बस बटे कर देना है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग, अतः नीली गेंदों का काली गेंदों से अनुपात, नीली गेंद कितना है एक सौ, उसको पहले लिखेंगे और पच्चीस को बाद में लिखेंगे। इसको सोल्व करेंगे, पच्चीस का पच्चीस, पच्चीस चौके एक सौ, तो चार बटे एक आंसर आ जाएगा, इसलिए चार अनुपात एक ये इसका अनुपात है। इसको ध्यान देना है। देखिए यहाँ पर पूछा गया है नीली गेंद एवं काली गेंद का, इसलिए नीली गेंद का पहले लिखे हैं। अगर यही पूछा रहता है, एग्जाम्पल में दे रहा हूँ, काली गेंद एवं नीली गेंद इस तरीके से रहता तो पहले काली गेंद को लिखते, यानी कि 25 को पहले लिखते, बाद में 100 को नीचे लिखते, इसको काटते तो एक अनुपात चार हो जाता। Question समझिए, यहाँ पर पहले नीली गेंद का पूछा गया है, इसलिए पहले हम लोग नीली गेंद का लिखेंगे, ऊपर में पहले नीली गेंद का लिखेंगे। अगर पहले काली गेंद का पूछता तो पहले काली गेंद का लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगला Question बढ़ते हैं। रीना के पास 2000 और उसकी सहेली सविता के पास 2000 पैसे हैं। रीना की राशि और सविता की राशि का अनुपात निकालें। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए रीना के पास 2000 रुपया है, सविता के पास 2000 पैसा है, दोनों में अंतर है। देखिए यहाँ पर पैसा का बात हो रहा है और यहाँ पर रुपया। चलिए इसको सोल्व करते हैं। देखिए रीना के पास राशि 2000 रुपया, सविता के पास 2000 पैसा। तो पैसा को पहले हम लोग रुपया में बदलेंगे, एक रुपया में 100 पैसा होता है इसलिए 100 से भाग दे देंगे तो 20 रुपया बन गया। देखिए यहाँ पर 200 पैसा दिख रहा है लेकिन एक्चुअल में ये 20 रुपया है, तो 2000 रुपया बटे 20 रुपया। यहाँ पर देखिए, अतः रीना की राशि का सबिता की राशि से अनुपात, रीना का पहले पूछा है इसलिए रीना का पहले लिखेंगे, रीना का 2000 रुपया है, सबिता का 20 रुपया है। इसको हम लोग सोल्व कर देंगे, बीस का बीस, बीस का बीस, दो गो जीरो बच गया तो एक सौ बटे एक यानी कि एक सौ अनुपात एक इसका सही आंसर हो जाएगा। इससे आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगला Question की ओर। अगला Question देखिए, दो दर्जन का छत्तीस से अनुपात ज्ञात करें। दो दर्जन, एक दर्जन में कितना होता है बारह, तो दो दर्जन में कितना हो जाएगा चौबीस। तो अतः चौबीस का छत्तीस से अनुपात चौबीस बटे छत्तीस, सॉल्व कर देंगे दो बटे तीन आ जाएगा, दो अनुपात तीन इसका आंसर हो जाएगा। अनुपात जब भी निकालने के लिए बोलेगा बस बटे करके ऊपर पहला वाला को लिख देना है, नीचे दूसरा वाला को लिख देना है और काट देना है और अनुपात में बना देना है। जहाँ पर बटे रहेगा बटे को ही अनुपात में लिख देना है, बाकी ऊपर वाला इधर रहेगा नीचे वाला साइड में रहेगा, यही अनुपात हो जाएगा। तो चलिए अब अगला Question की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगला Question देखिए, रिक्त स्थानों को भरिए, रिक्त स्थानों को भरें। यहाँ पर क्या होगा, भरना है, और यहाँ पर भी तो सबसे पहले मान लेते हैं ये नहीं रहता, ठीक है। तो इस केस में क्या करते हैं, छः का पहाड़ा बोलते कितना बार में बयालीस आ रहा है, छः सत्ते बयालीस, ठीक है। अब हम लोग किसका पहाड़ा बोलेंगे, सात बार कि पैंतीस आएगा, पाँच का पाँच सत्ते पैंतीस, तो यहाँ पर खाली डब्बा में पाँच हो जाएगा, ठीक है। ये आसान तरीका है, लेकिन और एक तरीका है जिससे यहाँ पर देखिए पैंतीस बट्टे बयालीस से है, पैंतीस बट्टे बयालीस, तो इसको हम लोग सात से भाग दे देंगे, दोनों को ऊपर नीचे दोनों को सात से भाग दे देंगे, क्योंकि छः का पहाड़ा में सात बार में बयालीस आता है, इसीलिए तो पाँच बट्टे छः बच गया है, ठीक है, पाँच बट्टे छः, तो नीचे छः तो देखिए यहाँ पर आ गया और ऊपर पाँच आ गया, और जो पहले मैंने बताया उसमें पाँच ही आया था, तो पहला तो आंसर मिल गया, यहाँ पर पाँच आ जाएगा। फिर आगे देखिए पैंतीस बट्टे बयालीस, पैंतीस बट्टे बयालीस से मानकर चलिए ये कुछ नहीं रहता, तो पैंतीस का पढ़ा बोलेंगे कितना बार में, सत्तर आएगा दो बार में, तो बयालीस का पढ़ा दो बार बोल देंगे, बयालीस दूनी चौरासी, बस कंप्लीट यहाँ पर हो जाएगा, बयालीस दूनी चौरासी, ठीक है, चौरासी इसका आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला Question की ओर। देखिए हमारा ये लास्ट Question है, इसी तरीके से देखिएगा, सुलेखा और सबिता के बीच एक सौ रुपया को दो अनुपात तीन में बांटे, दो अनुपात तीन में बांटना है सौ रुपया को, तो देखिए अनुपात दो अनुपात तीन, कुल भाग दो जोड़ तीन बराबर पाँच, दोनों को जोड़ देंगे तो पाँच आ जाएगा। देखिए सुलेखा का भाग एक सौ गुना दो बट्टे पाँच, एक सौ ये वाला एक सौ है यहाँ पर, और दो ये वाला दो है, और पाँच ये वाला पाँच है, ठीक है, यहाँ पर जो ये पाँच है, दो और तीन को जोड़ने से वही ये वाला पाँच आया है। इसको सोल्व करेंगे हम लोग, पाँच का पाँच, पाँच दूना दस, जीरो आ जाएगा, तो बीस दूना चालीस, चालीस रुपया सुलेखा को मिलेगा। फिर देखिए सबिता का भाग एक सौ, ये वाला जो एक सौ है, ये ये वाला एक सौ है, और यहाँ पर तीन, ये वाला तीन है, और यहाँ पर पाँच, ये वाला नीचे वाला पाँच है। अब इसको सोल्व कर देंगे, पाँच का पाँच, पाँच दूना दस, जीरो आ जाएगा, बीस तिया साठ, साठ रुपया सबिता को मिलेगा। तो इस तरीके से आज हम लोग class 6 का मैथ का वेरी वेरी important Question देख लिए हम लोग, जो 11 November 2023 को पूछा जाना है। अच्छे तरीके से आप सभी Question को प्रैक्टिस कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि टेस्ट से पहले और एक सेट में अपलोड कर दूंगा आप लोगों के लिए, जिससे आपका चालीस बाई चालीस मार्क्स आने से कोई नहीं रोक सकता है। ठीक है, दोनों वीडियो को देख लीजिएगा तो चालीस बाई चालीस आना ही आना फिक्स है, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।